नमस्ते, मेरा नाम vandana saroj है और ये वीडियो है डेडिकेटेड टू education loan और डेडिकेटेड टू ऑल स्टूडेंट्स जो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहते हैं लेकिन उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो इंडिया में या अब्रॉड में स्टडी कर पाए। आप education loan कैसे अप्लाई कर सकते हैं, education loan का इंटरेस्ट रेट क्या होता है और आप उसको कम कैसे करा सकते हैं, ईएमआई स्टार्ट होने में कितना टाइम लगता है, जब आपकी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन की स्टडी चल रही होती है क्या उस टाइम आपको कोई ईएमआई देनी होती है, अगर आप ग्रेजुएशन करने के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन भी करने जा रहे हैं तो क्या आपको पहले ही लोन की ईएमआई भरनी पड़ेगी। ज्यादातर जो पेरेंट्स हैं या इवन जो स्टूडेंट्स हैं उनको लगता है कि हमारी प्रॉपर्टी ले ली जाएगी अगर हम बैंक से education loan अप्लाई करते हैं। तो ऐसे कोई भी सवाल जो कि education loan से जुड़े हैं उन सारे सवालों के जवाब मैं आपको दूंगी इसी वीडियो में। education loan तो एक ऐसा लोन जो कि आप सिर्फ पढ़ाई के लिए लेते हैं। तो इस लोन में दो तरह के एप्लीकेंट्स होते हैं। तो एक होता है मेन बोरोवर, तो जो स्टूडेंट है जो अपनी पढ़ाई के लिए लोन ले रहा है उसको बोलेंगे मेन बोरोवर या मेन एप्लीकेंट। साथ में एक होता है को एप्लीकेंट, तो वो आपके पेरेंट्स, आपके माता-पिता भी हो सकते हैं, आपके स्पाउस, आपके हस्बैंड या वाइफ भी हो सकते हैं या आपके भाई-बहन भी हो सकते हैं। अगर आप किसी के गार्जियन है, लीगल गार्जियन हैं, तो भी आप उनके लिए education loan ले सकते हैं। education loan उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बना है जो कि या तो इंडिया में रह के पढ़ाई करना चाहते हैं या फिर अब्रॉड स्टडी करना चाहते हैं। आप इसको किसी भी तरह के कोर्स या फिर स्टडीज के लिए ले सकते हो। ये पार्ट टाइम है, फुल टाइम है, वोकेशनल कोर्स है, ग्रेजुएशन है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन है। आप ऑलरेडी जॉब करते हैं उसके बाद पढ़ाई करना चाहते हैं या आप स्टूडेंट हैं और ट्वेल्थ पास करने के बाद लेना चाहते हैं। जहां पे आप एडमिशन लेना चाहते हैं उस कॉलेज के बारे में ज्यादा जाने, वहां प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स कैसे हैं, प्लेसमेंट हो जाती है, जॉब्स आसानी से मिल जाती है वहां से स्टडी करने के बाद। इसके अलावा ये मैंने लिंक दिया है, ये एक गवर्नमेंट वेबसाइट है जहां से आप अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी को चेक कर सकते हैं। बैंक्स के ऑलरेडी कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी से टाई अप होता है और उस केस में जो इंटरेस्ट रेट है वो थोड़े से आपको कम मिल जाते हैं। और अगर आप अब्रोड स्टडी करने की सोच रहे हैं तो वहां भी फाइनेंसिंग के ऑप्शंस होते हैं, अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी से जहां पे एडमिशन लेने की सोच रहे हैं उनसे चेक करें। As per Reserve Bank of India कोई अपर एज लिमिट नहीं है, तो आपकी एज कितनी भी है आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बैंक टू बैंक वेरी करता है। इसके अलावा अगर आपने ट्वेल्थ पास कर ली है, चाहे आप ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं या फिर आप ग्रेजुएट हैं पोस्ट ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं, उसके बाद भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इंडियन सिटीजन हैं तो आप education loan किसी भी बैंक में अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप पीआईओ भी हैं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, तो भी बहुत सारे बैंक्स हैं इंडिया में जो कि लोन ऑफर करते हैं पीआईओ को। ये जो लोन है ये स्टूडेंट के हाथ में नहीं जाता है, इसकी पेमेंट डायरेक्टली इंस्टीट्यूशन को होती है या कॉलेज या यूनिवर्सिटी को होती है, ताकि इस अमाउंट का मिसयूज ना हो।
और इसमें जो लोन है मोस्टली बैंक जो है वो 75 लैक्स तक लोन दे देते हैं अगर आप अब्रोड स्टडी करने जा रहे हैं। अगर इंडिया में है तो जनरली जो वैल्यू है या अमाउंट है वो थोड़ा कम रहता है। तो अमाउंट है, जैसे मैंने यहाँ दिखाया 75 लैक्स तक आपको education loan मिल जाता है। ये डिपेंड करेगा बहुत सारे फैक्टर्स पे, तो बैंक टू बैंक ये चेंज हो सकता है। अब ये education loan का जो पैसा है वो आप कहाँ कहाँ यूज कर सकते हो। जो आपकी फीस है कॉलेज या यूनिवर्सिटी की, हॉस्टल फी है, आपकी बुक्स है या लेबोरेटरी की फी है, लाइब्रेरी की फी है, किसी भी चीज में देखिए यहाँ पे मैंने एक पूरी लिस्ट दी है, आप इस education loan अमाउंट को यूज कर सकते हो या इनकी फीस या चार्जेस पे करने में इसका यूज कर सकते हो। अनफॉर्चुनेटली अगर कुछ भी मिस हैपनिंग आपके साथ होती है स्टडी करते हुए या उसके बाद, तो ये जो education loan का जो बर्डन है या आपके पेरेंट्स पे ना पड़े, इसलिए जरूरी है कि आप अपने education loan को हमेशा इंश्योर कराएं। लोन को इंश्योर कराने के भी दो तरीके होते हैं। एक तो जितना भी इंश्योरेंस का प्रीमियम बनता है बैंक उसको भी फंड कर देते हैं, तो उसको भी as a loan loan amount में ऐड कर देते हैं। अगर कल कुछ भी होता है तो जो इंश्योरेंस कंपनी है वही सारा education loan पे करती है और जो आपके पेरेंट्स है या गार्जियन है उन पे कोई बर्डन नहीं आता। सेकंड ऑप्शन है कि बैंक आपको ये ऑप्शन दे सकता है कि आप अपने आप से भी ये इंश्योरेंस इंडिपेंडेंटली खरीद सकते हैं किसी भी इंश्योरेंस कंपनी से। तो कितने टाइम के लिए आप ये education loan ले सकते हैं, ये भी चेंज हो सकता है बैंक टू बैंक और स्टूडेंट टू स्टूडेंट केस। तो ये जनरली पाँच साल से लाइक सेवन और एट इयर्स तक भी आप लोन ले सकते हैं। और इसके अलावा जो मैक्सिमम टेन्योर रहता है, टाइम पीरियड रहता है लोन लेने का, वो पंद्रह साल होता है। अब मैं बात करती हूँ कोलेटरल के बारे में। आपके बैंक से जुड़ी हुई कोई भी प्रॉब्लम, उनके फिक्स्ड डिपॉजिट के नए interest rates, stock market, insurance, mutual funds, post office की सारी स्कीम्स और उनके नए इंटरेस्ट रेट्स जो हर तीन महीने में चेंज होते हैं, सारी सरकारी योजनाएं और डिफेंस फोर्सेस से जुड़ी हुई ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे ही सब्सक्राइब लिखा है, आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये बेल आइकन घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके आपने ऑल सेलेक्ट करना है। वीडियो पसंद आई तो यहाँ से वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ यहाँ से शेयर करें। कोलेट्रल क्या होता है? कोलेट्रल एक तरह की सिक्योरिटी होती है जो कि आप बैंक को देते हैं कि अगर मैं किसी भी केस में ये लोन की ईएमआई नहीं भर पाया या ये लोन जो है वो रीपे नहीं कर पाया तो आप ये सिक्योरिटी रख सकते हो अपने पास। आपका 7.5 लाख तक ही education loan अमाउंट है तो जनरली ये सिक्योरिटी नहीं ली जाती है या कोई थर्ड पार्टी गारंटी भी नहीं ली जाती है। अगर आपका लोन अमाउंट 7.5 लाख से ऊपर है तो जनरली सिक्योरिटी ली जाती है। तो जैसे कि प्रॉपर्टी हो सकती है, आप प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, एफडी है तो एफडी की जो रिसीट, ओरिजिनल रिसीट है वो भी आप बैंक को एज अ सिक्योरिटी दे सकते हैं। आप सिंसियर है अपनी स्टडीज को लेके तो ऐसा नहीं हो सकता कि एजुकेशन पूरी करने के बाद, इवन पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद भी आपको कहीं जॉब ही नहीं मिल रही है। अगर कहीं सिक्योरिटी देने की बात है तो आप बिल्कुल ये ना सोचे कि कोई बैंक है लेके भाग जाएगा। सारे इंडियन बैंक्स या इवन जो एमएनसी बैंक्स हैं इंडिया में जो भी लोन प्रोवाइड करते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उनको रेगुलेट करता है। तो आप ट्रस्ट कर सकते हैं और जो भी आप सिक्योरिटी देते हैं वो जनरली आपके education loan अमाउंट के बराबर की होती है, वैल्यू की, या फिर उससे थोड़ी ज्यादा होती है। तो जो डॉक्यूमेंट या फिक्स्ड डिपॉजिट की रिसीट्स या ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप रखते हैं तो वो सिक्योर होते हैं, सेफ रहते हैं बैंक के साथ, और जैसे ही आपका लोन पूरा पे कर देते हैं उसके बाद वो आपको दे दिए जाते हैं। अगर आप फिक्स्ड डिपॉजिट की ओरिजिनल डॉक्यूमेंट या रिसीट देने की सोच रहे हैं एज अ सिक्योरिटी बैंक को, तो वो फिक्स्ड डिपॉजिट है, उस पर जो इंटरेस्ट है वो आता जाएगा, तो आपका कोई लॉस नहीं है, फाइनेंशियल लॉस नहीं है। और बैंक सिर्फ उसके डॉक्यूमेंट अपने पास रख रही है कि कल की डेट में अगर जो स्टूडेंट है इसके एजुकेशन के लिए लोन लिया है, अगर वो लोन रीपे नहीं कर पाता है या एज अ गार्जियन या पेरेंट आप नहीं कर पाते हैं, तो ही बैंक उस फिक्स्ड डिपॉजिट को तोड़वाने का अधिकार रखती है। अगर आप बहुत सीरियस हैं अपनी स्टडीज को लेके तो इसमें कोई भी नेगेटिव फैक्टर नहीं है कि आप किसी बैंक को सिक्योरिटी देके लोन ले रहे हैं अगर आपको बड़े लोन अमाउंट की जरूरत है। हर education loan में एक को एप्लीकेंट या जिसको हम को बोरोवर या को साइनर भी बोल सकते हैं, क्योंकि जो को एप्लीकेंट होता है उसके साइन हर डॉक्यूमेंट पे होते हैं। तो एक तरह से एक ऐसा आदमी जो कि जिम्मेदारी लेता है उस education loan की कि अगर ये स्टूडेंट इसको पे नहीं कर पाता है, चाहे उसको जॉब ना मिले उस केस में, कोई और भी केस, तो उस केस में मैं इस education loan की पूरी जिम्मेदारी लेता हूं और मैं इसको पे करूंगा। अब ये स्क्रीन पे मैंने डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी है जो चाहिए हो सकते हैं जब आप education loan अप्लाई करते हैं। अब मैं बात करती हूँ इंटरेस्ट रेट के बारे में। अगर आपका education loan है, जैसे ही आपका education loan सैंक्शन होता है, डिसबर्स होता है और आपके यूनिवर्सिटी या कॉलेज को पे किया जाता है जितनी भी रिक्वायरमेंट होती है, तो उस टाइम के बाद से जब तक आपकी स्टडी पूरी नहीं हो जाती तो इंटरेस्ट लगता है आपके लोन पे, वो सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट होता है। तो ये जो इंटरेस्ट है आपके education loan का 1.5% से लेके 12% तक जा सकता है। बैंक education loan देते हैं, इसके अलावा बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जैसे एनबीएफसी है, वो भी education loan देते हैं। अगर आप गर्ल चाइल्ड हैं, अपनी एजुकेशन के लिए ले रहे हैं या पेरेंट्स अपने बेटी के लिए ले रहे हैं, तो वहां पे भी इंटरेस्ट रेट 0.50% कम रहता है। अगर आप बहुत प्रेस्टिजियस कॉलेजेस में जा रहे हैं, I am, I I T, तो वहां पे भी इंटरेस्ट रेट आप नेगोशिएट कर सकते हैं और ये जनरली थोड़ा कम रहता है बैंक्स की तरफ से भी, because वहां पे आपकी जॉब सिक्योरिटी होती है। अगर आपका एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, जो स्टूडेंट लाइक मार्क्स वगैरह बहुत अच्छे आए हैं हमेशा से, तो भी आप इंटरेस्ट रेट नेगोशिएट कर सकते हैं। अगर आप कोलेटरल दे रहे हैं, सिक्योरिटी दे रहे हैं, तो वहां भी इंटरेस्ट रेट थोड़ा कम हो जाता है और आप नेगोशिएट कर सकते हैं, क्योंकि जो अनसिक्योर्ड लोन होते हैं वो एक तरह का रिस्क होता है बैंक के ऊपर, तो बैंक भी जनरली जो इंटरेस्ट रेट है वो थोड़ा हाई रखते हैं।
अगर आपका अनसिक्योर्ड लोन है या फिर अगर आप नॉर्मल कॉलेजेस में जा रहे हैं तो इंटरेस्ट रेट थोड़ा हाई रहता है। जीआरई स्कोर आपका बहुत अच्छा है तो वो वहाँ पे भी आप इंटरेस्ट रेट नेगोशिएट कर सकते हैं। आपका वर्किंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है या कुछ वर्क एक्सपीरियंस है उसके बाद आप स्टडी करने जा रहे हैं तो भी इंटरेस्ट रेट आप नेगोशिएट कर सकते हैं। अगर आप इकोनॉमिकली वीक हैं तो ई डब्ल्यू एस जो सब्सिडी स्कीम है education loan पे, वो गवर्नमेंट की स्कीम है, वो आप ले सकते हो। इसके लिए मेरी डिफरेंट वीडियो है, वो आप देखें। और अगर आप वो सब्सिडी लेते हैं, जो भी स्टडी ड्यूरेशन के लिए आपने लोन ले लिया है, उस टाइम अगर इंटरेस्ट पे करना शुरू कर देती है गवर्नमेंट तो भी इंटरेस्ट रेट आपका वन परसेंट कम रहता है। जब आप अपनी पढ़ाई करते हैं तो उस ड्यूरेशन में जो सिंपल इंटरेस्ट है वो आपके पेरेंट्स भरना शुरू कर देते हैं या आप भरना शुरू करते हो, अगर आप पार्ट टाइम भी काम कर रहे हो तो भी आपका जो इंटरेस्ट रेट है वो नेगोशिएबल हो सकता है। आप, आप इकोनॉमिकली वीक हैं, डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट हैं, तो भी बहुत सारी इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम्स होती हैं बैंक्स के पास, तो भी आप इंटरेस्ट रेट थोड़ा कम करा सकते हो। अब लोन या इंटरेस्ट बैंक को पे करने के बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। आप चूज कर सकते हैं कि जैसे ही मैंने अपनी स्टडी शुरू की है तो उसके बाद से जो सिंपल इंटरेस्ट है वो मैं भरूंगा, तो ऐसा कोई भी ऑप्शन आप बैंक में चूज कर सकते हो। अगर आपने कोई ऐसा ऑप्शन चूज किया और बाद में आपको लगता है कि मैं लोन नहीं भर पा रहा हूँ तो भी आप बैंक से बात कर सकते हो और दूसरा ऑप्शन ले सकते हो। अब ये स्क्रीन पे जो आप देख रहे हैं रीपेमेंट हॉलीडे और मोरेटोरियम पीरियड, ये education loan का सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। education loan की जो ईएमआई है वो आप जैसे ही स्टडी पूरी कर लेते हैं उसके बाद भी आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। चाहे तो आप एक साल का टाइम और ले सकते हैं, तो जैसे आपने ग्रेजुएशन पूरी कर ली है उसके बाद भी एक साल का टाइम आप और ले सकते हैं और एक साल पूरा होने के बाद आप अपने लोन की ईएमआई भरना शुरू कर सकते हैं। तो इसका मतलब आपको जॉब ढूंढने के लिए एक साल का टाइम और मिल जाता है अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद। अब जो सेकंड ऑप्शन है, जैसे ही आपको जॉब मिल जाती है उसके छह महीने के बाद आप education loan की ईएमआई भरना स्टार्ट कर सकते हैं। या तो आपको जॉब मिल गई है उसके छह महीने बाद आप ईएमआई भरना शुरू कर सकते हैं, या फिर आपकी स्टडीज पूरी हो गई है लेकिन उसके बाद भी आप एक साल और ले सकते हैं और उसके बाद आप education loan की ईएमआई भरना शुरू कर सकते हैं। तो इन दोनों में से जो भी पहले होता है तो आपकी लोन की ईएमआई स्टार्ट हो जाती है। अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है तो आप एक साल पूरा लगा सकते हैं जॉब को ढूंढने में, लेकिन अगर आप उससे पहले ही लोन की ईएमआई भरना चाहें तो वो ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल होता है। ये जो मोरेटोरियम पीरियड है ये भी थोड़ा वेरी कर सकता है, जैसे कि मैंने यहाँ एसबीआई बैंक का एग्जाम्पल दिया है। तो एसबीआई बैंक जब आपको लोन देता है तो वो सबसे अच्छी बात यह है कि वहां पे टर्म टाइम पीरियड बहुत लंबा होता है, लाइक पंद्रह साल तक के टाइम पीरियड का आप लोन ले सकते हैं। दूसरी बात है कि जो आपका स्टडी पीरियड है या कोर्स पीरियड है वो पूरा होने के बाद भी एक साल का टाइम आपको और मिलता है और उसके बाद ही आपकी लोन की ईएमआई स्टार्ट होती है। अगर आप ग्रेजुएशन के लिए लोन लेते हैं और उसके बाद आप पोस्ट ग्रेजुएशन करने के सोचते हैं, मोस्टली केसेस में जो बैंक है वो कंसिडरेट होता है, तो अगर उनको लगता है कि स्टूडेंट को जो लोन दिया है वो बिल्कुल सिक्योर्ड है, तो ग्रेजुएशन और उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन जो आपने करनी है तो उसके लिए भी आप अपने ही बैंक से लोन अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो दोनों लोन्स आपने लिए हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन पूरी करने के बाद तो ये आप दोनों लोन अपने बैंक को पे करना शुरू कर सकते हैं। तो आपको ये सोचने की जरूरत नहीं है कि ग्रेजुएशन के बाद मुझे जॉब नहीं मिली तो, तो ये भी ऑप्शन है कि आप अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए भी लोन ले। लेकिन यहाँ पे एक ही क्लोज है कि आपको जो दोनों लोन है वो एक ही टाइम पीरियड में भरने होंगे। अब बात करती हूँ मार्जिन मनी की। तो मार्जिन मनी वो पैसा होता है जो कि आप अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी को अपने आप से पे करते हैं अपनी एजुकेशन फीस के लिए। अगर आप इंडिया में पढ़ाई कर रहे हैं तो पाँच परसेंट होता है और अगर आप अब्रोड स्टडीज कर रहे हैं तो ये पंद्रह परसेंट होता है। अब ये सिर्फ मैं एग्जांपल दे रही हूँ। आपकी जो टोटल एजुकेशन फीस है जिसके लिए आप लोन अप्लाई करना चाहते हैं वो है हंड्रेड रुपीज। तो आपको हंड्रेड रुपीज में से पांच रुपए अपने आप से ही उठाना पड़ेगा। तो बैंक आपको जो लोन देगा वो मैक्सिमम नाइन्टी फाइव रुपीज का ही देगा। और अगर बैंक आपसे मार्जिन मनी मांगता है या मार्जिन मनी का प्रूफ मांगता है तो मार्जिन मनी जो आपने पे किया या जो खर्चा पांच परसेंट आपने अपनी पढ़ाई का उठाया है खुद से, उसकी रिसीट आपको बैंक को देनी होती है। कुछ बैंक्स ऐसे हैं जिनकी मार्जिन मनी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। जितना भी education loan आप अप्लाई करते हैं पूरा आपको डिसबर्स होता है। अगर आप अब्रोड स्टडी करने जा रहे हैं उसके लिए education loan अप्लाई करते हैं तो सौ रुपए में से पंद्रह रुपए आप अपनी पॉकेट से आपके पेरेंट्स पे करें आपकी स्टडी के लिए। इसके अलावा जो एट्टी फाइव रुपीज होगा वो बैंक आपको लोन देगा। अब अगर आपका जो स्टडी रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा है तो आप नेगोशिएट कर सकते हैं और जो बैंक्स हैं वो भी इस रूल को थोड़ा रिलैक्स कर देते हैं या मार्जिन मनी की रिक्वायरमेंट उनकी नहीं रहती है। बात करती हूँ इसके टैक्स बेनिफिट्स की। तो एटी ई सेक्शन का जो बेनिफिट है वो आपको education loan के इंटरेस्ट पे ही मिलता है, प्रिंसिपल पे नहीं मिलता है। जो ये ब्याज या इंटरेस्ट है ये एक फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए, तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च के बीच का ही होना चाहिए। तो जितना आप पे कर चुके हैं इंटरेस्ट अपने उस education loan के लिए, उतना आप अपनी टैक्सेबल इनकम में से माइनस करके अपने जब रिटर्न्स भरते हैं वहां पे बेनिफिट ले सकते हो। जितना भी इंटरेस्ट आप भरते हैं education loan के लिए वो सारा का सारा आप क्लेम कर सकते हो, टैक्सेबल इनकम से आप माइनस कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं होती है। ये जो आप बेनिफिट ले सकते हो एटी का, ये मैक्सिमम आठ सालों के लिए ले सकते हो। तो जैसे ही लोन की ईएमआई या इंटरेस्ट भरना शुरू करते हैं उस साल से ही ये टैक्स बेनिफिट आप उठा सकते हो। लेकिन अगर आपका जो लोन का टाइम पीरियड है वो कम है, जैसे कि आपने पांच सालों के लिए education loan लिया है, तो बट ऑब्वियस आप आठ सालों तक इसको क्लेम नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा मेरी दो वीडियोस और हैं, एक है विद्या लक्ष्मी पोर्टल, जहां पे जाके आप लोन अप्लाई कर सकते हैं सारे बैंक्स में एक ही पोर्टल से, और साथ में आप गवर्नमेंट सब्सिडी आप अगर लेना चाहते हैं तो वो आप कैसे ले सकते हैं अपने education loan पे, तो वो भी आप देख सकते हैं। आप भी किसी ऐसे स्टूडेंट को जानते हैं या किसी ऐसे पेरेंट्स, माता पिता को जानते हैं जो कि अपने बच्चों को पढ़ाना तो चाहते हैं लेकिन इतना बड़ा पैसा उनके पास नहीं है, या कोई ऐसा स्टूडेंट जो कि इंडिया में नहीं बाहर अब्रॉड स्टडीज के लिए जाना चाहता है लेकिन उसके पेरेंट्स उसको फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर पा रहे, तो वो सारे स्टूडेंट्स या वो सारे पेरेंट्स इस वीडियो को देख के I hope कुछ बेनिफिट उठा पाएंगे।
ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए
वीडियो के नीचे ही सब्सक्राइब लिखा है, आप इस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ये बेल आइकन घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके आपने ऑल सेलेक्ट करना है। वीडियो पसंद आई तो यहाँ से वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ यहाँ से शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Stay happy and have a bright future.